सोनकच्छ ब्रेकिंग। सोनकच्छ द्वितीय अपर जिला सत्र न्यायालय में दोहरे हत्याकांड में फैसला सुनाया। पत्नी और सासुर की धारदार हथियार हत्या कर दोहरे हत्याकांड को अंजाम देने वाले आरोपी पति और उसके दो साथियों को आजन्म कारावास सजा एवं 11 हजार रुपये के अर्थण्ड से दंडित किया। 26 जून 2018 इंदौर निवासी आरोपी विशाल व्यास अपनी पत्नी और सासुर को शिवपुरी इंदौर ले जा रहा था। रास्ते में पत्नी सासुर से कुछ कहासुनी हो गई थी, तब आरोपी ने सोनकच्छ नगर के समीप एक सूनसान जगह पर कार रोककर आरोपी पति विशाल ने अपने दो साथी सुन्नी गुप्ता और सूरज ठाकुर के साथ मिलाकर अपनी पत्नी रजनी व्यास और सासुर महेश उपाध्याय की धारदार हथियार से गाल रेत कर हत्या कर चेहरे पत्थर से सर कुचलकर शव को जलाने का प्रयास किया था। करीब 3 वर्ष तक चले अंडर ट्रायल चले इस प्रकरण आज न्यायाधीश ने फैसला सुनाया और आरोपी को दोहरे हत्याकांड का दोषी पाते हुए आजन्म कारावास की सजा सुनाई।